इसमें हूँ आपका दोस्त यूवी परमार और आज का वीडियो का जो टोपिक है वो सबसे इंपोर्टेड उन लोगों के लिए है जो नए नए कबूतर पाल रहे हैं और कुछ लोगों के प्रोब्लम्स भी होते हैं कि अपने हमारे कबूतर किसी और की छत पे जाके बेढ़ हैं हमारे चत पर नहीं टीकते तो ये स्पेस्ट्यल वीडियों के लिए है जो अपने कबूतर को अपनी छत पर टीका ना चाहते हैं तो फ्रेंश में आपको और कुछ यसी बात बताऊंगा जो आप अपने चत पर पका करने के लिए यूश्पूल आपके लिए होगी तो बैठने निम्हें ज्यादा अपर आपके लगाएगी ज़िसे आपके कबुतर को बैठने के लिए अच्छी जगह मिल जाएगी और वह नहींद बैठेगा ठीके लिए दूसरी जो बात होती है वो है कभूतर का डर अगर आपके कभूतर के मन में आपके लिए डर रहेगा तो कभी आपके घर का पक्का नहीं होगा इसलिए आप जबी भी कभूतर को डाना पानी दे तब सबसे पहले आप उनको इतनी स्पेस दीजिए ताकि अगर आपका कभूतर आपसे डरेगा तो वो किसी और चत के उपर जाके बैठी जाएगा तो आप सबसे पहले इस चीज का धियान रखे कि आप उसके बिल्कुल करीब ना रहे उसे जितना हो सके उतना दूरी बना के रखे उनने स्पेस मिलनी चाहिए गुमने फिरने के लिए ठीक है और तीसरी जो इंपोर्टेट बात है वो अगर आप अपने कभूतर में देखे कि जो दूसरी बील्डिंग पे जाके बैठ जाता है वो मेल है या फिमेल अगर उसका जोड़ा नहीं लगा तो भी वो दूसरी चट पे जाके बैठ जाएंगा आप उसे जोड़े में लगा दीगे फिर अगर वो मेल होगा तो उसके सथ फिमेल रख दीजे फिर वो कहीं दूसरी चट पे जाके नहीं बैठेगा ठीक है तो आप ऐसे कुछ चीजे जैसे कि एंटीना है और अपने कबूतर से हमेशा ज्यादा थोड़ी दूरी बना के रखे उन्हें डर नहीं लगना चाहिए वरना देखो अभी वो एक जोड़ा है यह बच्चे है यह अभी नए नए है यह दूसरे की चट के उपर जाके बैठ गए क्योंकि अभी मुझसे डर रहे है थोड़े दिन के बाद यह इन्हें इस एंटीने की आदत लग जाएगी फिर वो भी कहीं पर नहीं जाके बैठेंगे ठीके अगर नए नए कबूतर है तो भी शुरू में यह प्रोब्लम रहेगा बाद में आप एसी कुछ चीजे एंटीना अगेरा लगा देंगे फिर यह कोई मसला नहीं है ठीके तो आप इसी जो मैंने थोड़ी सी बाते कहिए अगर आपके यूज में आ जाए तो मुझे कॉमेंटों में बता देना और आपको इस टॉपिक के उपर वीडियो भी बनावा नहीं है वह भी मुझे बता देना ओके